तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं शिवजी के गले में Kyun Lipte rehte hain vasuki naag? अगर हाँ तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। नमस्कार दर्शकों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Shubh Sanatan पर। दुनिया में कई लोग ऐसे हैं जो भगवान शिव के परम भक्त हैं, लेकिन उनमें से शायद ही कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्हें भगवान शिव के बारे में छोटी-छोटी कथा की जानकारी होगी। आज हम आपको ऐसी ही एक कथा सुनाने जा रहे हैं। क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की है कि आखिर Bholenaath के गले में आभूषण के स्वरूप में नाग क्यों है? अगर नहीं तो आज हम आपको ये कथा सुना रहे हैं कि आखिर शिव शंभू के गले में नाग क्यों विराजित है। वासुकी को नागलोक का राजा माना गया है। वो भगवान शिव के परम भक्त थे। ऐसा माना जाता है कि शिवलिंग की पूजा अर्चना करने के प्रचलन भी नाग जाति के लोगों ने ही आरंभ किया था। शिवजी वासुकी की श्रद्धा और भक्ति से बेहद खुश थे। इसी के चलते उन्होंने वासुकी को अपने गणों में शामिल कर लिया था। पौराणिक कथाओं के अनुसार नागों के देवता वासुकी की भक्ति से शिव बेहद प्रसन्न थे, क्योंकि वो हमेशा ही शिव शंकर की भक्ति में लीन रहते थे। तब प्रसन्न होकर शिवजी ने वासुकी को अपने गले में लिपटे रहने का वरदान दिया था। इससे नागराज अमर हो गए थे। समुद्र मंथन के दौरान वासुकी नाग को मेरु पर्वत के चारों ओर रस्सी की तरह लपेटकर मंथन किया गया था। एक तरफ उन्हें देवताओं ने पकड़ा था तो दूसरी तरफ दानवों ने। इससे वासुकी का पूरा शरीर लहूलुहान हो गया था। इससे शिव शंकर बेहद प्रसन्न हुए थे। इसके अतिरिक्त जब वासुकी कंस के डर से भगवान श्री कृष्ण को जेल से गोकुल ले जा रहे थे, तब रास्ते झमाझम बारिश हुई थी। इसी बारिश में भी वासुकी नाग ने ही श्री कृष्ण की रक्षा की थी। मान्यता तो ये भी है कि वासुकी के सर पर ही नागमणि विराजित है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी जान के कैसा लगा आप हमें जरूर बताएं। और भी इस प्रकार की रोचक और अच्छी जानकारी को जानने के लिए हमारे चैनल Shubh Sanatan से जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।